बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Hope so you are doing well. So आज जो हम लोगों ने टॉपिक स्टार्ट करना है वो है चैप्टर नंबर थ्री, जिसमें हम लोगों ने बात करनी है Data Communication. सो बेसिकली हमारे पास जो चैप्टर है जिसके अंदर हमने लास्ट जो वीडियो है उसका अंदर पढ़ा था हम लोगों ने नेटवर्क्स के बारे में, ठीक है। हम लोगों ने <coughs> हम लोगों ने उसके अंदर देखा था इंफॉर्मेशन नेटवर्क्स के बारे में कि जो इंफॉर्मेशन है थ्रू द नेटवर्क किस तरह जाती है, उसके लिए क्या क्या चीज़ें ज़रूरत है ज़रूरत होती हैं, किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। फिर नेटवर्क प्रोवाइड किस तरह किया जाता है, नेटवर्क किस किस तरह के हैं, नेटवर्क की टोपोलॉजीज़ क्या हैं, फ्रेमवर्क्स कैसे हैं, किस तरह वो काम करते हैं। फिर हम लोगों ने एक मॉडल पढ़ा जिसके अंदर हम लोगों ने देखा कि आपने communication करवाना है डिफरेंट नेटवर्क्स या डिफरेंट आर्किटेक्चर सिस्टम्स का आपस में, तो आपको कुछ स्टैंडर्ड्स को फॉलो करना पड़ता है जो कि आपके पास जो मॉडल है वो उस फॉर्म में होता है, जो मॉडल आपको लेयर्स प्रोवाइड करता है बेसिकली उसके थ्रू आप अपनी communication को कैरी ऑन कर सकते हैं। अब जो हम लोगों ने वीडियो आज देखनी है उसके अंदर हम लोगों ने देखना है कि Data Communication क्या होती है और Data Communication के जो बेसिक components हैं वो कौन कौन से हैं। तो बात करते हैं सबसे पहले Data Communication की। Data Communication क्या होता है? Data communication is a process of transferring data electronically from one place to another. ये बेसिकली क्या होता है, इसमें आप लोगों ने अपना जो data है इलेक्ट्रॉनिकली ट्रांसफ़र करना होता है एक जगह से दूसरी जगह पे। Data Communication बेसिकली क्या होता है, Data Communication एक्चुअल में एक प्रोसेस है जिसमें आपने data को भेजना होता है एक जगह से दूसरी जगह, किस फॉर्म में, इलेक्ट्रॉनिकली। अब इलेक्ट्रॉनिकली मतलब आपने इसको सिग्नल्स की फॉर्म में ट्रांसफ़र करना है जिसमें सिग्नल्स जो से आपके इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल्स होंगे, ठीक है। <coughs> data के बारे में आपको पता है data क्या होता है। data आपका रॉ फैक्ट्स फिगर्स होते हैं, कोई भी इंफॉर्मेशन या डिटेल चीज़ें होती हैं जो जो कि आपको इंफॉर्मेशन देती हैं, जो कि आपको ज़रूरत होती है जिनकी, ठीक है। और communication आपको पता है, communication का मतलब होता है कि आपने अपनी इंफॉर्मेशन को शेयर करना है from one to one device to the other. अब आपने जब एक जगह से दूसरी जगह इंफॉर्मेशन को शेयर किया तो आपको जो इस प्रोसेस को हम कहते हैं Data Communication. अब Data Communication किसके थ्रू होती है आपकी, जो data ट्रांसफ़र होता है वो इलेक्ट्रॉनिकली होता है एक जगह से दूसरी जगह। Data can be transferred by using different medium. अब data को जब हम लोगों ने ट्रांसफ़र करना है तो वो डिफरेंट मीडियम्स को यूज़ करेगा। मीडियम आपको पता है मीडियम क्या होता है, मीडियम होता है जिसके थ्रू आपने data भेजना है, कोई भी चीज़ जिसके थ्रू जो सोर्स होता है उसको हम मीडियम कहते हैं, ठीक है। तो the basic components of data communication are as follows. जब data को आपने ट्रांसफ़र करना है तो आपको किसी ना किसी मीडियम की ज़रूरत पड़ेगी और डिफरेंट मीडियम्स होंगे, डिपेंड्स अपॉन के आपने data ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो किस तरह का data ट्रांसफ़र कर रहे हैं, उसके लिए मीडियम कौन कौन सा इस्तेमाल कर रहे हैं। हर मीडियम की अपनी एक करैक्टरिस्टिक्स है, अपने टाइप्स हैं, ठीक है। अब सबसे पहले जो हम लोगों ने आज देखा वो उसमें Data Communication क्या होती है। अब इसके components की बात करते हैं कि components ऑफ डेटाबेस कौन से होते हैं। जी हाँ, तो इसके बेसिकली फाइव components होते हैं जो कि Data Communication में ज़रूरी होते हैं, जो कि जिनके बग-, जो कि Data Communication के लिए, अ, हों तो आपका data कम्युनिकेट होता है। सबसे पहले तो बात करते हैं मैसेज की, फिर बात करते हैं सेंडर, फिर receiver, transmission medium and after it encoder and decoder. तो ये थे components. अब हम लोगों ने इनकी डिटेल को देखना है। अ, बेसिकली स्टार्ट करते हैं हम लोग अपने मैसेज से। मैसेज क्या होता है? <clears throat> Message, the message is a data और इंफॉर्मेशन टू बी कम्युनिकेटेड। मैसेज आपका किसी न किसी किस्म का data होता है या कोई इंफॉर्मेशन होती है जिसको आपने कम्युनिकेट करवाना होता है। Communication जिसकी करवानी होती है, जो कि एक जगह से दूसरी जगह इलेक्ट्रॉनिकली सेंड करना होता है, उस data या इंफॉर्मेशन को हम नाम देते हैं मैसेज का। It may consist of text, number, picture, sound, video और कॉम्बिनेशन ऑफ दीज। ये अब जो मैसेज है वो अब किसी भी चीज़ पे कंसिस्ट कर सकता है। वो, अ, आइदर टेक्स्ट हो सकता है आपका, रिटन फॉर्म में, कोई टेक्स्ट फॉर्म में आपके पास data हो सकता है। इसके अलावा आपके नंबर्स हो सकते हैं, आपकी पिक्चर्स हो सकती हैं, साउंड हो सकती है, वीडियो हो सकती है, या फिर इन सबका कॉम्बिनेशन भी हो सकता है। So this is a message. इसको हम क्या कहते हैं? मैसेज। Data Communication में जिस कंटेंट को आपने सेंड करना है electronically from one place to another, उसको हम कहेंगे मैसेज। ठीक है, कंटेंट को हम मैसेज कहते हैं। अब कंटेंट आपका किसी भी फॉर्म में हो सकता है, अ, वो टेक्स्ट की फॉर्म में, नंबर्स या पिक्चर्स की फॉर्म में, साउंड, ऑडियो, वीडियो, किसी भी फॉर्म में हो सकता है। अ, बस वो आपका data होता है जिसको आपने सेंड करना है। सो बेसिकली मैसेज होगा तो आपका, अ, नेक्स्ट स्टेप जो है परफॉर्म होंगे। जी, अब तो अब हमारे पास सेकंड जो कंपोनेंट है उसका नाम है सेंडर। सेंडर क्या होता है basically? Sender is a device that sends the message. Sender एक ऐसी डिवाइस होती है जिसने मैसेज को भेजना होता है, जिसने मैसेज को सेंड करना होता है। ठीक है, अब मैसेज ने जाना है कहाँ से, एक जगह से दूसरी जगह जाना है, तो जिस जगह से मैसेज ने जाना है, जहाँ से सेंड होना है, उसको हम कहते हैं sender. It is also called source और ट्रांसमीटर। इसको हम एक और नाम देते हैं सोर्स का या फिर ट्रांसमीटर का। The sender can be a computer, fax machine और अ मोबाइल फोन एटसेट्रा। अब सेंडर कोई भी हो सकता है, ये आपकी कंप्यूटर भी हो सकता है, आपकी फैक्स मशीन हो सकती है, आपका मोबाइल फ़ोन हो सकता है, <clears throat> कुछ भी हो सकता है। ठीक है, जिसने मैसेज भेजना है वो सेंडर होगा। ठीक है, the computer is usually use as sender in the data communication system. हमारे Data Communication सिस्टम में जो कंप्यूटर है वो एज अ सेंडर यूज होता है। ठीक है, Computer system जो है वो आपका सेंडर है, बिकॉज उसका काम क्या होता है, उसका काम होता है कि आपका मैसेज जो है यहाँ से एक जगह से दूसरी जगह भेजे। तो जो जिस जगह से मैसेज जाएगा उसको हम सेंडर कहते हैं, उस जगह को, उस डिवाइस को हम सेंडर कहते हैं जिसके थ्रू मैसेज जा रहा है। अब उसके थ्रू जा रहा है, इसका मतलब हम उसको एक क्लास से एक और नाम देते हैं, उसको कहते हैं सोर्स या फिर उसको कहते हैं ट्रांसमीटर, क्योंकि वो सोर्स है आपके मैसेज को एक जगह से भेजने के भेजने का। उसके बाद हमारे पास थर्ड कंपोनेंट आता है जिसको हम कहते हैं रिसीवर। <coughs> तो रिसीवर क्या होता है? Receiver is a device that receives a message. <coughs> Receiver आपकी ऐसी डिवाइस है जिसने मैसेज को रिसीव करना है, ठीक है। सेंडर का काम था मैसेज को भेजना, मैसेज जहाँ पे भेजा जा रहा है जो कि डेस्टिनेशन है, दैट इज अ रिसीवर, वो आपकी रिसीविंग डेस्टिनेशन है। अब रिसीवर डिवाइस है जिसने मैसेज को रिसीव करना है, अब वहाँ पे मैसेज आ रहा है तो उसको हम एक और नाम देते हैं, it is also called sink. उसको हम एक और नाम देते हैं जिसको कहते हैं sink. The receiver must be capable to accept the message. अब रिसीवर के पास इतनी कैपेबिलिटी होनी चाहिए कि वो मैसेज को एक्सेप्ट कर सके। The receiver can be a computer, printer, fax machine और मोबाइल फोन। अब जो रिसीवर है वो कोई भी हो सकता है, वो भी कंप्यूटर भी हो सकता है, प्रिंटर भी हो सकता है, फैक्स मशीन भी हो सकती है, कोई भी मोबाइल फोन भी हो सकता है। A computer is usually used as a receiver in data communication communication system. अब जो Data Communication सिस्टम में कंप्यूटर एज अ सेंडर भी यूजर है, जब उसने मैसेज को सेंड करना है तो वो एज अ सेंडर है, और जब उसने मैसेज को रिसीव करना है तो वो एज अ रिसीवर है, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है कि आपने किस टाइम पे क्या काम परफॉर्म कर रहे हैं, कौन सा फंक्शन यूज़ कर रहे हैं। अगर आप मैसेज सेंड कर रहे हैं तो आप सेंडर हुए, अगर तो कंप्यूटर मैसेज रिसीव कर रहा है तो that will be a receiver. उसके बाद हमारे पास बात आती है फोर्थ कम्युनिकेशन मीडियम की। तो फोर्थ आपका Data Communication का component, sorry fourth data communication के कंपोनेंट की बात आती है तो fourth communication component of data communication क्या है, वो उसको कहते हैं हम लोग ट्रांसमिशन मीडियम। ट्रांसमिशन मीडियम क्या होता है? Transmission medium is a path through which the messages are transferred. ये ऐसा पाथ है जिसके थ्रू मैसेज ने ट्रांसफर होना है, ठीक है। फिर बात आती है आपकी ट्रांसमिशन मीडियम की। अब ट्रांसमिशन मीडियम क्या होता है? ट्रांसमिशन मीडियम जो सा होता है वो आपका पाथ होता है जिसके थ्रू आपका मैसेज जाना होता है, ट्रांसमिट होना होता है, ठीक है। Transmission medium is the path through which the messages are transferred. It is used to carry messages from one place to another. अब इसका काम क्या होता है कि मैसेजेस को एक जगह से दूसरी जगह लेके जाना, कैरी करना, ठीक है। It is also called communication channel. इसको हम एक और नाम देते हैं कि ये कम्युनिकेशन चैनल भी होता है, ठीक है। The transmission medium is a physical cable और वायरलेस कनेक्शन। अब ये फिजिकल केबल भी हो सकती है, कोई वायरलेस कनेक्शन भी हो, हो सकती है। अभी डिपेंड करता है कि आपने ट्रांसमिशन कौन सा मीडियम यूज़ किया है, ट्रांसमिशन के लिए किस मीडियम को यूज़ किया है। It may be a physical cable और it may be through wireless connection.
ठीक है। और उसके बाद हमारे पास जो लास्ट कंपोनेंट है वो है आपके पास इनकोडर एंड डिकोडर। तो बेसिकली क्या होता है, इनकोडर जो है वो आपकी डिवाइस होती है जो कि कन्वर्ट करता है आपके डिजिटल सिग्नल्स को in a form that can pass through a transmission medium. जैसे कि हम लोगों ने वैसे मॉडल के अंदर याद होगा आपको तो पढ़ा था कि जब आपने मैसेजेस को सेंड करना है या अपने data को सेंड करना है तो आप सबसे पहले अपने data, ओरिजिनल data को कन्वर्ट करते हैं किसी खास फॉर्मेट में जो कि नेटवर्क के थ्रू सेंड होना होता है, उसको आप लोग करते हैं इनकोड, ठीक है। और इनकोड के बाद वो मैसेज या data आपका ट्रांसमिशन मीडियम के थ्रू भेजा जाता है। अब इनकोडर का काम क्या होता है, the encoder is a device, ये एक ऐसी डिवाइस है जिसका काम क्या है जो कि digital signals convert the digital signals in a form that can pass through a transmission medium, जो कि आपके डिजिटल सिग्नल्स को इस फॉर्मेट में या इस फॉर्म में कन्वर्ट करता है, इस फॉर्म में उसके सिग्नल्स को कन्वर्ट करता है कि वो ट्रांसमिशन मीडियम के थ्रू पास हों। The decoder is a device that converts the encoded signals into digital form. और फिर डिकोडर का काम होता है कि वो फिर इनकोड जो हुए होते हैं सिग्नल्स को दोबारा से डिजिटल फॉर्म में लेके आता है। The receiver can understand the digital form of message. अब रिसीवर का काम होता है, रिसीवर फिर दोबारा से डिजिटल फॉर्म ऑफ मैसेज को अंडरस्टैंड कर लेता है। Sender and receiver can not communicate successfully without encoder and decoder. और जो सेंडर और रिसीवर होते हैं वो आपस में कभी भी डिकोडर या इनकोडर के बगैर काम या कम्युनिकेट नहीं कर सकते। दिस इज वाई कि आप जब भी मैसेज को सेंड करते हैं तो मैसेज सबसे पहले आपका डीको सॉरी इनकोड होता है। एनकोड होने के बाद मैसेज आपका नेटवर्क या communication चैनल के थ्रू ट्रांसफ़र होता है। ट्रांसमिट होने के बाद जहाँ पर रिसीवर होता है, रिसीवर का काम क्या होता है, वो मैसेज को दोबारा से डीकोड करता है ओरिजिनल फॉर्म के अंदर। और उसके बाद जो रिसीवर होता है उसको अंडरस्टैंड करता है या फिर अपनी ओरिजिनल फॉर्म में जब उसको गेट कर लेता है तो उसको समझ लेता है। सो, जब इनकी communication होती है बिटवीन सेंडर एंड रिसीवर तो communication विदाउट एनकोडर या डिकोडर के पॉसिबल नहीं होती। Data communication की अगर बात करते हैं, Data Communication में सबसे पहले तो आपके पास फाइव components होने चाहिए, ठीक है। ये हम लोगों ने देखा Data Communication का मतलब क्या होता है कि आपने data को एक जगह से दूसरे लोकेशन पे लेके जाना है, किस फॉर्म में, इलेक्ट्रॉनिकली। आपने data को इलेक्ट्रॉनिकली एक जगह से दूसरी जगह भेजना है। तो अब उसके लिए जो आपके पास कुछ components चाहिए होते हैं वो components कौन से होते हैं, ठीक है। उस कंपोनेंट में सबसे पहले आपके पास मैसेज इटसेल्फ आता है, जिस कंटेंट को आपने भेजना है। फॉर एग्जांपल आपने किसी भी इंफॉर्मेशन को शेयर करना है, लेट सपोज मैंने ही मैसेज अपनी क्लास को शेयर करना है कि जी कल छुट्टी है। अब ये एक किस्म का मैसेज है जो कि आप, जो कि मैं भेज रही हूँ टू द स्टूडेंट्स। अब जो वो कंटेंट है, मैसेज है, वो इंफॉर्मेशन है, वो आपका data है। सो वो टेक्स्ट फॉर्म में भी हो सकता है, वो आपका वीडियो के फॉर्म में भी हो सकता है, आपकी ऑडियो, आपके पिक्चर्स, आपके नंबर्स, किसी भी फॉर्म में हो सकता है मैसेज। वो बेशक इन सब का कॉम्बिनेशन भी हो सकती है।
तो ये आपका फर्स्ट कंपोनेंट आपके Data Communication में। उसके बाद सेकंड कंपोनेंट आपका Data Communication में सेंडर। सेंडर जिसने मैसेज को भेजना है, ठीक है, उसको हम कहते हैं सेंडर, और जिसने मैसेज को रिसीव करना है उसको हम कहते हैं रिसीवर, ठीक है। उसके बाद आपके पास आते हैं फोर्थ वन पे, जिसके थ्रू मैसेज ने जाना है उसको हम कहते हैं ट्रांसमिशन मीडियम, उसको हम कहते हैं ट्रांसमिशन मीडियम, ठीक है। जिसके थ्रू मैसेज ने जाना है उसको हम कहते हैं ट्रांसमिशन मीडियम। और उसके बाद लास्ट वन में मैसेज अगर जाएगा थ्रू द ट्रांसमिशन मीडियम तो उसका किसी कोई ना कोई खास फॉर्मेट होगा, तो उस फॉर्मेट में कन्वर्ट करने के लिए हमें चाहिए होते हैं encoder and decoder. <clears throat> So basically ये आपके फाइव components हैं। अब चलिए इस एग्जांपल को देखें। आपके पास दो सेटअप हैं, एक आपके पास सेंडर है, एक आपके पास रिसीवर है। सेंडर ने एक पैकेट को सेंड करना है टू द रिसीवर। अब वो जो पैकेट है, वो मैसेज है, वो मैसेज जो है वो रिसीवर तक पहुंचना है और ये दोनों की लोकेशन चेंज है, अलग अलग एरिया। अब क्या होगा <coughs> कि सेंडर ने सबसे पहले लेना है मैसेज को। अब जो भी मैसेज होगा, ठीक है, मैसेज ने जाना है, तो मैसेज ने जब भी जाना है, जिस भी कॉन्टैक्ट ने यहाँ से इधर जाना, मूव करना है, तो कोई ना कोई मैसेज होगा, ठीक है, फर्स्ट कंपोनेंट। उसके बाद अब मैसेज जा रहा है, मैसेज ने जाना है एक जगह से दूसरी जाना जगह, तो क्या होगा, मैसेज को सबसे पहले देखा जाएगा किस communication चैनल के थ्रू भेजा जा रहा है, उसके लिए चैनल कौन सा है। तो जो मीडियम आप यूज़ कर रहे हैं उसको हम कहेंगे communication या ट्रांसमिशन मीडियम, ठीक है, जिसके थ्रू जा, जाएगा। अब मैसेज आपका यहाँ से यहाँ जा रहा है इलेक्ट्रॉनिकली। अब ये अगर तो वायर के साथ जाएगा तो ये वायर्ड केबल के थ्रू जा रहा है, ट्रांसमिशन मीडियम वायर्ड केबल है। और अगर तो आपका वायरलेस जा रहा है तो आपके पास जो वाईफाई के थ्रू या रेडियो सिग्नल सिग्नल्स के थ्रू, तो वो जो आपके पास ट्रांसमिशन होगी वो वायरलेस होगी, तो ट्रांसमिशन मीडियम आपके सिग्नल्स हो जाएंगे। तो अब ये डिपेंड करता है आपने ट्रांसमिशन मीडियम किस तरह का यूज़ करना है। अब मैसेज यहाँ से जाएगा तो ये सेंडर है, और मैसेज यहाँ पर रिसीव होगा तो ये आपके पास क्या है, रिसीवर। सेंडर ने भेजना है, इसको हम नाम देते हैं सोर्स का। रिसीवर ने रिसीव करना है, इसलिए हम इसको नाम देते हैं सिंक का। तो सोर्स को हम लोग एक और नाम देते हैं ट्रांसमीटर का, ठीक है, ट्रांसमीटर का, ठीक है, इसे ट्रांसमिट करना है। अब बात होती है जब मैसेज ने जाना है एक जगह से दूसरी जगह, तो मैसेज ने जब इलेक्ट्रॉनिकली किसी भी पाथ या मीडियम को चूज करना है तो मैसेज आपका ओरिजिनल फॉर्म से किस में कन्वर्ट होता है, मैसेज आपका ओरिजिनल फॉर्म से कन्वर्ट होता है एक ख़ास फॉर्मेट में, जिसको हम कहते हैं इनकोड होना। ठीक है, इनकोड होने के बाद मैसेज आपका भेजा जाता है और जब रिसीवर एंड पे पहुंचता है ओरिजिनल, यहाँ पे आपका सेंडर होता है और यहाँ पर आपका रिसीवर होता है। अब जब मैसेज इनकोड हो गया, मैसेज ने थ्रू communication चैनल जाना है, अब यहाँ से मैसेज जा रहा है, जाने लगा है, तो अब आपका जो मैसेज है ओरिजिनल फॉर्म से किस में कन्वर्ट होगा, पहले उसको मैसेज को इनकोड किया जाएगा। मैसेज इनकोड हो गया थ्रू द communication चैनल। अब ये वाईफाई के थ्रू है या केबल के थ्रू है, इट डिपेंड्स। अब वो जब आपका रिसीवर एंड पे पहुंचेगा आपका मैसेज, अब मैसेज आपका यहाँ पे पहुंच गया तो इनकोड हुआ मैसेज यहाँ पे पहुंचा। अब जब यहाँ पे पहुंचेगा तो रिसीवर का काम होगा उस मैसेज को इनकोड से दोबारा डी कोड करेगा। यहाँ पे आपका मैसेज क्या हो जाएगा, डी कोड हो जाएगा दोबारा किस फॉर्म में, ओरिजिनल फॉर्म में। ठीक है, तो वो क्या होगा कि आपका जो रिसीवर एंड है वो दोबारा से किस फॉर्म, जब डिकोड कर लेगा तो दोबारा से आपका जो सिग्नल है या जो मैसेज है या data है वो किस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, ओरिजिनल फॉर्म में। सो बेसिकली ये components थे आपके Data Communication में। जब मैसेज जाएगा इनकोड होगा और जब रिसीवर के पास आएगा तो डीकोड होगा। और ये इनकोड डीकोड का काम क्या होता है कि इलेक्ट्रॉनिकली जब आपका मैसेज जा रहा होता है डिजिटल फॉर्म में नहीं जाता, आपके मैसेज को किसी खास फॉर्मेट में कन्वर्ट होना पड़ता है। उस फॉर्मेट में कन्वर्ट होने के लिए हम इनकोडर और डीकोडर की हेल्प लेते हैं। और जब इनकोडर उसको मैसेज को इनकोड करता है हम उसको कहते हैं इनकोड करना, और जब मैसेज रिसीवर तक पहुंच जाता है वो तो डीकोडर उसको डीकोड कर देता है ताकि वो ओरिजिनल फॉर्म में आ जाए। So this was our today's topic. Hope so आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। किसी चीज़ की समझ नहीं होगी तो you may ask. So take care, अल्लाह हाफिज़।
वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, अपनी राय कमेंट करें। ऐसे ही मजीद वीडियोस के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाएं ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।